बचन सुनने के लिए आप साभों का हर्दिक स्वागत है। सबसे पहले मैं महिलाओं को बधाई, सुख, कमना और असिर्वाद देता हूँ महिला दिवास के आउसार पर कि परमेशर उनको बहुत ते आसिद आपने महीमा के लिए इस्तिमाल करे। महिला नाकेवाल आज के जगत में सिर्श स्थान तक पहुँच चुका है। जैसे कि हम देखते हैं हमारे देश के रास्ट पती जो फास्ट पार्सन होते हैं देश के स्रिमति दुरुपदि मुर्मू एक महिला होने के साथ ही सर्वोज स्थान को प्राप्त कर ली। इसलिए मह महिला परिवार से लेकर आप देखिए देश के बिभिन बिभिन बड़े बड़े छेतर में उच्छे लेबल तक हम उनको देखने पाते हैं। सिष्ठी के समय को ही देखें, परमिर्शा ने सिष्ठी का काम जब किया, पहला दिन किया अच्छा है। दूसरा जिन बनाया, उसके बाद महिला को जब बनाया। पूरुस के साथ में राने के लिए तब उन्होंने आच्छा ऐसा नहीं कहा। मानों की एक विद्वान का कहना है वाव उन्होंने का ऐसे सब्द ही नहीं था जिनके कारण से महिला के लिए कुछ लिखा जाए लेकिन परमेशन आत्ती सुंदर बनाया नाकेवल सुंदर बनाया बहुत ही उनको धर्ज सहने की सक्ति दिया है और महिलाओं को देखते हैं काम ना अध्या में जिनका चर्चा हम पाते हैं उसी का आलोक में महिला दिवस का उसार पर हम महिलाओं पर चर्चा करेंगे और हम देखने का कोशिस करेंगे कि दोरकास के जीवन में कौन सा खास बात थी और आज के जीवन के लिए हम उससे क्या सिक्षा को ले सकते हैं महिल से उनको देखने पाते हैं एक प्रचालित जो यह है आपने देखा और पढ़ा होगा कभी उमन जो है यह पांच अक्षर का लेटर होता है अंग्रेजी में डबलू ओ एम ए एन डबलू से काता है वांडरफुल मादर यानि कि अदभुत मा अदभुत कैसे कि इस उपए में अ इसिस्ट या अनोखा या मित्र के रूप में एम से काता है मार्विलस डाटर काता है यह अनोखा बीटी के रूप में हम देखने पाते हैं और काता है ए से काता है एडरेवल सिस्टर काता है यानि कि प्यारी बहान के रूप में से देखने पाते हैं एन से काता है नैसेस्ट gift to men from the God यानि कि परमेशर की ओर से मनुस के लिए दिया हुआ gift स्वरूप है जिसे नीती वचन 18 दे 22 बाद में काता है जिसने इस तरी ब्याले उसने उत्तम पदर्त पाया काता है और ये परमेशर की ओर से जैसे कि आदम के लिए हवा को बना कर से gift स्वरूप दिया वो ऐसा ही मनुस के लिए तो ये अलग अलग रोल में महिला को हम देखने पाते हैं मादर के बारे में हम चर्चा कर रहे थे मा के बारे में चर्चा कर रहे क्यों आनोखा हमने देखा मादर का जो 6 अक्षार का लेटर होता है सबसे पहला आता है M आता है मनें most lovable काता है यानि सबसे प्यारी मा होती है हर एक के जीवन में ना भी हो अधिकांस लोगों के जीवन में यही है और मा के जैसे प्यार हम दूसरों के साथ में compare नहीं कर सकते हैं दूसरा चीज है काता है outstanding ओ आसाधरन, vicious होती है काता है T से काता है teacher, पहला जो सिक्षक जो होता है मा ही होती है H से काता है honorable, सम्मानिया या माननिया ये मा होती है जिसका respect करना हर एक बेटा-बेटी के करता अब्या है बने उत्कृष्ट काता है, सबसे best वाला काता है ये तो मादर के लिए मा के लिए कहा गया जो भी हो, आज का वचन जो की परितों का काम नावाद है उसका 36 से 41 में एक महिला का चर्चाम पाते है जिसका नम तबीता और इसका युनानी नम कहा जाता है दोरकास के नाम से जाना जाता है और दोनों का आर्थ ये की है हिरनी हिरनी के नाम से ये आर्थ जाना जाता है दूसरा के गता है चिंकारा के रूप में भी और एक आर्थ इसमें आता है मन भावन यानि कि इस मन भावन से मुझे लगता है उनका जो चल चलन था उनका जो बेहवार था ये आर्थ उनके साथ में नाम के साथ बहुत सूट करता है क्योंकि ये जो महिला थी ना केवल अपने लिए जीती थी इसके बिवा के बर में कोई चर्चा नहीं ऐसा लगता है कि आके लिए राती थी प्रंतु ये गरीब दूखी विध्वा इन लोगों के परति बहुत दैलुता दिखाती थी उनको सहाथा करते थी कलिशीया के लिए भी समय के लिए समय देती लोगों के भलाई के लिए वी इसलिए लोगों के बीच में बहुत ही सुनाम हिस्त्री थी और जब वो मर जाने के बाद में उनको लिटा दिया गया नहला धुला के और पत्रास को इसु का जो चेला था उसको बुलान भेज दिया ताकि वो आकर उनके लिए प्रात्ना करे च्यंगा हो यह जो घटना है यह जाफानगर का है जाफा नगर बरतमान में इस्रेयल देश में है और उस सहर का नाम जाफा का नाम अभी तील अभीव के नाम से जना जाता है हाला कि ओफिसियल हम कहें तो ये इस्रेयल देश का केपिटल है राजधनी है प्रन्तु अभी बरतमान में उन्होंने अपने राजधनी चेंज कर दिया इरुसलीम को बना दिया जो भी हो ये ओफिसियली हो ना हो अलग बात है प्रन्तु उस देश में आये ये ज्यन लेकिन एक बात है यहाँ पर देखने पाते हैं वो इतना भला काम करते हुए भी हम देखने बिमार होकर मर जाती है मरने के बाद में जिनको वो सहयता करती थी कपड़े सिलाई करके उनको देती थी वे लोग उन विधवा महिला लोगों अनात लोग वे लोग देखे कि ऐसा कैसा हो सकता है उनको नहला धुला के बेड में लिटा दिया और पत्रास के पास कबार भी जा ये उस समय की घटना इसु मसी जी उठा मिर्तिवों में से जी उठनी के बाद स्वार को चले गए उसके बाद पर रात्मा उतरता है और इसु मसी स्वार जाने से पहले ही पत्रास और बाकी चेलो को भी कहा, तुम जयाके सब दिशों के लोगों को सुसमचार प्रचार करो, मत्ती 28-29 में जैसे कहाता है, उस अदेश को पालन करने के लिए बाकी चिले भी यहां उहां जा कर सुसमचार प्रचार करने लगे, परमीसर का वचन प्रचार करने लगे, और पत्रस भी जाकर में पढ़ा हुआ था, चल नहीं सकता था, उसके लिए प्रात्ना के वो चंगई को प्राप किया, इस घटना को सुनने के बाद में यहां भी महिलाएं सोचने लगे, भी द्वा महिलाएं, पत्रास को जब बुलाएंगे, वो प्रात्ना के वो जीवित हो जाएगी, और ऐसा ही किया गया, पत्रास उनके बीच में आया, सबको घर से निकाल दिया, उसके बाद उनके लिए प्रात्ना किया, और वो उट खड़ी हुई, और उनके हाथ में स्नौप दिया, देखिए, इस घटना में जब देखते हैं, यह अद्भूत एक चमातकर है, और इस घटना के अध प्रितों का काम पूस्ता का लिखने वाला जो बैक्ती था, उसके बारे में कहा जाता है, लुक का ही था लेखाग, और उनके थिवफिलुस को पहला पाद में ही, पहला देखा पहला पाद में ही भी दरसाता है, कि थिवफिलुस के नाम सुनों ने लिखा, थिवफिलुस का लोग का चाह रहाता कि उन लोगों तब भी पहुँचे जो लोग यहुदी नहीं है और प्राभू को ग्रहन करना चाहते हैं चहें नहीं की हैं उन तक भी सुसमाचार पहुचे इस कारण से उन्होंने लिख कर इसको देता है और आज का इतुआर का नाम भी दिया गया है कौसी मौदो गेनिती का आर्थ होता है नय जन्मे बलकों के समान ये पहला पत्राद दो अध्या दो पास से लिया हुआ है नय जन्मे बलकों के लोग का स्वभव कैसा है ये लोग खाने पीने के लिए रोने लगते हैं और उनको पिला दिया जाए दूद तब तो ये लुकसांत हो जाएंगे वैसे ही आपको मुझे क्या करना है छोटे बलकों के समान ही आपको मुझे परमेसर के वचन के लाल सा करना चाहिए जैसे उनको पिला दूद पिलाने के बाद उनका पेड़ भार जाता है वे लोग संतुष्ट हो सकते हैं और ये बच्चे जैसे पीने के द्वरा से उनका सारिक विकास होने लगता है ये आत्मिक भोजन परमेसर का वचन लेने को दर आत्मिक रूप से हम बढ़ने लगते हैं और ये हमारे जीवन में काम करने लगता है और खास कर आज तवीता के बारे चर्चा कर रहे है ताबीता के समान हमारा सौभा भले गून से भर जाता है क्योंकि बैबल काता है लोस्त dwutthierz तीन अदे सॉला पात में काता है हरेक पर मिसर का वचन उसके आत्मा के प्रेना से द्वारा लिखा गया है और सतरफात में काता है ताकि हरेक जन क्या करता है भाले काम के लिए सीध बन जाया ऐसा काता है यानि कि ये वह चन जो है हमारे चीमन में काम करने लगता है जब हम इसे ग्रहन करने लगते हैं जो भी है आज के सिर्शक के अदाप मैंने दो पॉइंट पर चर्चा करना चाहूंगा सबसे पहला पॉइंट जो है काता है तवीता के लिए प्रात्ना तवीता के लिए प्रात्ना निवेदन किस ने किया ये बिदुआ, महिला, अनात लोग जो उनके बीच में तवीता काम कर रहे थी वे लोग प्रात्ना करवाने के लिए पत्रास के पास अदमियों को भेजा, वे लों उसके बुला के लाते हैं, और पत्रास उनके लिए प्रात्ना करता है, वो जीवित हो जाती है, देखिए जीवित होना परमेशर का सामत का काम है, क्योंकि परमेशर जिंदा ही सुर है, इसु मसी को स्वाय देखिए, अपने इन लोगों को जीवित किया, याहिर की बेटी को उन्होंने जीवन दान दिया, बिध्वा का बेटा को उन्होंने जीवन दान दिया, लाजार जो चार दिन से काबार में पढ़ा हो तो उसे भी जिन्दा किया, ना केवल इन लोगों को जिन्दा के खुद स्वाएं इस सुमसे जीवित हो उटा, इसलिए जो कोई सुपर विश्वास करते हैं, वे लोग भी जीवित होंगे, ये हमारा विश्वास है, परमेसर का बचन यही कहता है, जो हन्नागारा पाच्चीस में कहता है, पुनुतान और जीवन मैं ही हूँ, जो मुझ पर विश्वास करता है, यदि मर भी जाए, तो भी जीएगा कहता है, ये परमेसर का प्रतिग्या, और आज भी ऐसा दभूत काम, जो तविता के साथ हुआ, होते जा रहा है, जगत में बहुत सरे घटना ऐसे हो रहा है, दो-तीन हमारा घटनाओं के बार में हम संच्छिप में आपको बताना चाहूंगा, दोनों भाइबान प्रभू में आ गए, और अच्छनक से विमार होने के साथे संताकोर मार गए, उनको दफनाने के लिए समय नहीं था, साम हो चुका था, इन्हों ने घर के लोगों ने मना कर दिया, हम इसका दफन में सामिल नहीं होंगे, ना ही कुछ करेंगे, क्योंकि य ऐसे आते हैं कि वो उपर का छात को तोड़ते हुए, और उनमें समा जाता है, फिर जीवित हो जाती है, उनको पता चल जाता है, मरी हुई थी, फिर जीवित हो गई, हम लोगों ने रिती का मंगलनी के बारे में चर्चा किया है, जो आगरा के महराज है, जो कि बड़ा पु लगों नहीं हुए, दपनाने से पहले रितीका ने अपने ससूर से कहा, जो बी कि ये लोग मसी को नहीं मानते हैं, लेकिन उन्हों ने कहा, मुझे कुछ समय दिजीए, क्योंकि उसकी बहान, रितीका के बहान, अमेरिका में विवाह किया था, एक मसी ही परिवार में, और उ लाने लगा आँख खोलने लगा फिर जीवित हो जाता है कई घटनाओं कम देखने पाते हैं और एक विशेश बैक्ति काम चर्चकरने और तो वो तो है महेश चावड़ा एक बार अपने सेवकई में काफी सारे असी देशों में कम से उसका सेवकई अभी विचारी है कॉंगो देश में प्रचार कर रहा था एक प्रचार के दर्मियन पर में सरकात्मान उनको अगवई किया उन्होंने कहा कि एक बैक्ति जो ऐसा है इस जबा में और उसका बेटा सुबा ही मार चुका है और वो उसका डेट बोड़ी को उन्होंने सब घर में ही रखा है जो डेट बोड सामने आता है पूछा तो सही है कि हाँ है सही है उनके लिए प्रातना के जैसे प्रातना का अस्पीटल उनका प्रान वापस आ जाता है परमेश रादबुत का काम आज भी कर रहा है लेकिन ऐसा बात नहीं है कि हरे को जीवित हो जाएंगे जितने मरे हुए हैं क्योंकि सामर्ती है आज भी काम कर रहा है क्योंकि मराववा ब्यक्ति को हम गाली दें लात मारें घुसा मारें वो कोच भी नहीं करेगा लेकिन जीवित ब्यक्ति हलचल करेगा बात करेगा इधर उदर हो सकता है परमेश र जीवित आज भी काम कर रहा है दिनकरन का पुस्तक मैं बिमार है और गंभीर बिमार मरने वाला है कम से कम उनके लिए प्रात्ना कर दीजे उन्हें ने उनके लिए प्रात्ना किया प्रात्ना के बाद उन्हें ने चीठी लिग बेजा आपका बेटा मार जाएगा जिंदा नहीं होगा और मरने से पहले ये कहेगा मुझे लेने के लि मुझे लेने के लिए स्वादुत आ चुके हैं, मुझे जाना होगा, और ऐसे करके उनके बीच में से बिदा हो जाता है, देखे इस्वार का इच्छा जब जिनको लेना है, अपने समय पर बुलाता है, प्रंतु कायों का जीवन को अधिक जोडता है, अपने है, और उस से हम जोड़ नहीं सकते हैं, एक मिनिट, एक तीन भी आधिक जोड़ नहीं सकते हैं, इसलिए ये इस्वार की बात है, प्रंतो ये एक बात है, सामत का काम तो होना ताय है, और होते आ रहा था, पहले से भी अब भी बरतमान में हो रहा है, प्रंतो ये एक बात है, यहाँ पर आत्मिक रुप से मृत है और आत्मिक रुप से मरे हुए लोग खल चल नहीं कर सकते हैं, आत्मिक चीजों को नहीं कर सकते हैं, पुइंती नहीं कर सकते हैं, आरधना नहीं कर सकते हैं, यह लोग खाले लोग या गीतों को गा नहीं सकते हैं, यह लोग ऐसे अवस्ता में जो ल नए जन्मे बलकों के समान, कौासी मौदोगेनिती और ये किया परमेसर कवचन की ललसा का परमेसर कवचन को हमें लोगों को सुनाना है उनको जो प्रभू की में नहीं है और आत्मी ग्रूप से मृस्त तवस्ता में है देखे बीच को हम जब वोते हैं जमीन के अंदर में जाने के बाद वो मारता है लेकिन उसके बाद एक नाया सा पवधा उगने लगता है वैसे ही परमेसर कवचन जब हमारे अंदर में जाता है बीच के समान एक आत्मिक पवधा उगने लगता और बढ़ा होने लगता है इसलिए हमारे जिवन बदला हट लाने के लिए आत्मिक रूप से जिवित होने के लिए परमिसर का वचन के भी जरूरत है और इस कारण से काता है नए जन्मे बच्चों के समन आत्मिक दूद की ललसा करो काता है ऐसे करने के दुर हम क्या करेंगे हम दूसरों के लिए प्रात्ना करें वाचन में रहेंगे हम भारे एक भाले काम के लिए जैसा दूसरा तेमोतिस तीन अदे सत्रा पाद में हर एक भाले काम के लिए हर एक जन सीध और तयार हो सकते है काता है और आप देखते हैं कई लोगों के पास में आज भी भले काम करने के लिए आगे आते हैं जैसे कि उस समय में किया गया कि इतियास इसका गवा है Mother Teresa उसका एक उदाहरन है जो कि हमारे देश में नहीं थी विदेश से होते हुए भी इंडिया में आती है गरीब कुछले लोगों का सेवा करने में अपने जीवन को बेदित करते हैं अंतिम स्वास तक देखिए और प्रान त्याग देती है विस्व भर के लोग उनको जान गए है कितना सेवा का कम ओ धानी नहीं थी जिनके मादम से लोगों के मादद कर सकती यहां दौरकास तो कम से कम उनके पास धान था धान के दौरा इस्वार की भी सहता करता और लोगों के मादद करता उनके पास ऐसा नहीं था फिर भी कम से कम उन्होंने जो संभावों सेवा का कम में आगे बढ़े इसलिए आईए हम लोगों के लिए प्रात्न के आत्मी ग्रूप से मिरित तवस्ता हैं उनको वचन प्रचार करें ताकि आत्मी ग्रूप से जीवित हो सकें और वे हार भाले काम के लिए तैयर दूसरा पॉइंट जो काता है तबिता के समान हम देने वाले बने तबिता क्या देती थी तब पहला है इस्वार के लिए देती थी और दूसरा है लोगों के लिए जिनको ज़रुरत मन था उनको देती थी और उन देने में के क्राम में आप देखिए उन्होंने समाय दिया उन्होंने अपने धन दिया उन्होंने अपना कपड़ा सब दूसरों को दिया जैसे ही पत्रा से उनके लिए प्रात्न करने हैं उन्होंने उन कपड़ों को दिखाया जिनको उन्होंने सिलाई करके उनको दिया था पहानने के लिए इस्तमाल करने के लिए इसलिए यहाँ पता चलता है को उन्होंने कपड़ा भी उनको बटा समय दिया, धान दिया, कपड़ा दिया, अपना उर्जा भी उन्होंने दिया तो हम परमेसर के लिए क्या दें आज और दूसरों के भलाई के लिए क्या दें मैंने कई बर चर्चा किया परमेसर देने के बारे में आज 60 की हम चर्चा करेंगे 45 टी ऐसा करते हैं बढ़ाते 60 तक आग चुका है और एक विद्वान का 40 से मैं जोड जाड़के कर रहा हूं और इसमें 6 टी आता है पहला टी से काता है थैंक्स यानि परमेसर को धन्यवाद हर दिन हर बातों के लिए क्योंकि बचन ही यही काता है दूसरा टी से क्या काता है टाइम समाय देना है परमेसर को समाय देना है तीसरा काता है ट्रस्ट विश्वास देना है दूसरों में नहीं देना है इसूर में इसुख्रिस्ट में हमें विश्वास देना है चाउथा टी स करता है ट्रेजर इधान धवलत जो है इस वर के आश्य से मिलता है इसलिए इस वर के महिमा के लिए हमें देना चाहिए सिक्स नमबर टी से काता है टोटाल लाइफ संपुन जीवन को प्रभू को अर्पित करना जैसे कि रोमी बारादे काम करने लगता है क्या क्या काम करेगा वो तो इस वर खुद जानता है दूसरी बात देखें दूसरों को मदद करने के लिए हम क्या दे सकते हैं जैसे कि तवीता कर रही थी देखिए दूसरों को मदद करना ये अच्छी बात है और करना ही हारी का करता ब्याए क्योंकि मत्ति पच्छी सद्ध्य में हमने देखा, 31 पास से आगे, अंतिम दिन इस्वास से जब आएंगे, उन दिन कहेंगे, धर्मी लोगों से, जब मैं भूका था, तुमने खाना किला, जब मैं पैसा तुमने पानी पिला, जब मैं बीमार में था, तुमने स्वासु देखी, तब प्रभ कब आपके साथ ऐसा बेवार किया, प्रभुन से कए किसी भाई या बाहन के साथ तुमने जो किया, मेरे ही साथ किया, तब आपी लोगों से, ये नरक में चले जओ, जब मैं भूका था तब तुमने खाना नहीं पिला तो यह पोचेंगे, प्रभु कब आपको नहीं खिला, आये काव आपको नहीं पिलाया प्राभूं उन्से कहेंगा किसी भाई या बहान के साथ उन्ने जो नहीं क्या मेरे साथ नहीं किया इस का पर्कारां के काता है हम धूसरों ये जिन जिन परिवार तक जिन जिन मनलियों में दिहातों में रहते हैं जिन के पास पहनने के लिए नहीं है सारे घर से बहुत सारे कपड़ा गदा हो गया और उनके बीच में बाटना सुरू किया काफी दिनों तब बाटा गया उस बाटने का क्राम में मैं भी सामिल था और इस करण से मुझे पता है कि कई ये मनलियों में जहां जहां बाटा गया मुझे याद है क्योंकि उसके लिए मदद करना चाहते हैं, करना चाहिए, जैसे कि दौरकास यै तविदा ने किया है, हम मदद 3 रूप से करते हैं, खास कर जय कर Self की करते हैं, पहला है फिज़िकल में क्या है? हम सर्ण कर और से अपना طाकव प्राव करके, दुसर्ण के स्काम में मदद करना यह physical help में होता है सारी group से मदहित के नाम से भी जानते हैं दूसरा काता है material help material help में चीजबस्तुई पैसा कोड़ी दे कर चै कपड़ा देना भोजान देना या पैसे देना इतियदी दे कर हम जो मदद करते हैं material help तीसरा में काता है spiritual help ये उनको अगोई करना है उनको ऐसा आइडिया देना शिक्षा देना मर्द धर्शन करना है कि वे बैक्ति अपने समासां को खुदवा सुल जा सकते हैं उनका जीवन को बहतर बना सकते हैं इस करन से हम जिस से भी संभाव हो दूसरों को मदद करना है आज काई लोग है जो कि इस प्रका की दोरा कोट का चैरी में उसके बिरोद में केस लड़ा जा रहा था और उसको चोरी का इलजा में पकड़ा गया था और उनको पूछा गया अपने ऐसा क्यों किया चोरी करने और कौन सा चोरी उन्होंने ब्रेट चोरी किया जिसके कारण से उनको जेल की सजा के लिए उनका उ और मेरी माँ बिमार चल रही है, मैं जहां काम करने जाता हूँ, काम करके लाता हूँ तो हम लोग खाते हैं, लेकिन जिस दिन मेरे बिमार गंभीर बिमार हो गई, उस दिन मैं काम पर नहीं जाने सका, और नहीं जा पाने के करण से मुझे दूसरा दिन नोकरी से निकाल दिया और नोक्रिष्ट निकल देने के बाद हमारे पास में पैसा नहीं है खाने के लिए इस करांग से मुझे ब्रेट चोरी करना पड़ा जज ने उनको पूछा आप किसी से मदद मांग सकते थे ब्रेट के लिए आप चोरी किया उन्होंने का मैंने कम से कम 15 से 20 लोगों को मदद मंगा किसी ने भी मदद नहीं किया आंतों मुझे चोरी करना पड़ा और चोरी करते पकड़े गए जब जज ने इनका हटनाओं को सुना उसके बाद में वो गंभेर हो गया उन्होंने का एक ब्रेट चोरी करने के लिए पकड़ा गया जिस दुकानदार ने पकड़ कर उसको जेल की सजा दिलाने का कोसिस किया उस दुकानबाद पर जुर्मन लगा दिया तुम ये नहीं जाने कि इस बच्चा क्यों चोरी किया उसका हलत किया था किस बज़ा से चोरी किया और बिना बज़ा से उसको सजा दिलाना चाहे इसलिए एक हजार डॉलर का जुर्मन तुम पर होगा जिस वोकिल ने उसका केस लड़ने के लिए और इस बाला को सजा दिलाने का कोसिस का उस साव डोलर का जुर्माना भारेगा उन्होंने कहा उसके बाद मैं जिन जिन लोगों के पास में ये बालक जाकर हिल्प मांगा, खाने के लिए भोजन मांगा किसी ने नहीं दिया 15-20 के लोग उनको 50-50 डोलर का जुर्माना उनको देना होगा उसके बाद में काता है, जितने लोग कोट में बैठे हुए हैं, हम लोग ऐसे समझ के हिस्सा हैं, जहां पर एक बैक्ती भूका मर रहा है, और एक ब्रेट तक देने के लिए हमारे पास में दिल नहीं गवाई दे रहा है, ऐसे समझ का हिस्सा होकर हम क्या दिखाते हैं, ये तो बहुत ही निंदन ये बात है कहा और उन्होंने का जितने वे इठें सारे लोग 10-10 डॉला जुर्मना देंगे जज ने अपना पोकेट से खुड 10 डॉला निकाला और उन्होंने जुर्मना बारा और उसको जेतना पैसा हुआ उस बालक का मदद के लिए दे दिया गया कहाने का मतलब है उस बालक जो खालत में था मदद क्या हो सकता था किसी ने नहीं किया और ऐसे समाज का हिस्सा होकर राना किसी को खुसी नहीं लग सकता है आज ऐसे समाज का हिस्सा ना बने अपने परिवार को पहला बहतर बनाए देखिए परिवार से ही सुरू होता है महिला ही परिवार के सिक्षेक है पहला हमने चर्चा में कर चुका है महिला जदी बच्चोंग पर ज़्यादा ध्यान देगी उनको सही परवरिस करेगी तो बच्चे लोग अच्छा परिवार नि निर्मान होगा राच्छे देश का निर्मान होगा मैं आज आज यहां कड़ा हूँ आपको इस प्रकार के सिक्षा देने के पीछे मेरी मा का बहुत बढ़ी हाथ है और वो जदा पढ़ी लिखी तो नहीं थी प्रंतु बच्पन से मुझे जो सिक्षा दिया जिनके कारण से जब भी मेरे मा बिमार होती मैं बच्पन भी ये प्रात्ना करता मन ही मन मेरे माता को कुछ नहीं होना चाहिए परमेसर में मा जदी मरने वाली है तो उस बिमारी को मुझे में दे दीजिए और मेरे मा को कुछ मत होने दीजिए क्योंकि उनका कुछ हो जाएगा तो मुझे प्यार करेंगे आज बच्चे लोग माता पिता का बहुत प्यार चाहते हैं कि उनकी बच्चे ही प्यार के भूके होते हैं कम से कम एक हाग भी देना या गले लगाना कई माता पिता कभी करते भी नहीं है मैं उनसे अनुरोद करना चाहूंगा कि आप ऐसा करें मैं साइकोलोज का student होने गनाते जानता हूं कि आप किसी को गले लगाते हैं अखस कर अपना बेटा बेटी को एक positive energy उन में संचारित होता है और ये क्या करता है उनके मनसिक विकास में भी सरिक विकास में भी ये सहता करता है साथ ही उस बालक बलिका में क्या करता है आत्म भी स्वास बढ़ने लगता है और छोटे बच्चे जड़ी जो नन्हमया आते हैं उसे गले लगाते हैं उनका जो ये होता है Immunity System बुस्ट होने लगता है जो कि बिमार से बचाने का काम करता है साथ है खुसी संचारित होने लगता है उनको डर भय लग रहा ही तो डर भय ग्याप होने लगता है और माता के साथ में अपना एक गहरा संबन्द बढ़ने लगता है। माता पीतां को और क्या करना चाहिए इस पर मैं ज़्यादा नहीं कह रहा हूं। इसलिए कि इस संबन्द में मैं वीडियो पहले से बना चुका हूं। एक हिस्टियन माता पीता अपने बच्चों का किस प्रकार धियान देना चाहिए देख भालकर नहीं। उस पर मैं अलग से एक दो वीडियो बना चुका हूं। तो उस पर मैं ज़्यादा चार्चा नहीं करना चाहता हूं। प्रण तो ये एक बात है, प्यार के भूके होते हैं, आप उनको प्यार केजिए, सही मार दिखाए, अच्छे इंसान बनेंगे, अच्छे परिवार हो चैसे समाज का निर्मान होगा, आज सभी महिलाओं को यही सूप कमना देता हूं, आप पीछे ना रहें, दौरकास या आमिन, हम प्रातना के, सेनाओं के जित्विता धन्याबाद एतना, आज के वच्छन का हम से बाते किया, दौरकास के समाने हारे को भला उत्तम बनने में सही तरा गवई करें, खास कर सभी महिलाओं को तेरे हाथ में राखते हैं, हारे को अपने स्वार के आसे से भर दे, उन प्राइब कर दीजिए, अब जो बेल आइकन निकले, उसे प्रेस करके वाल पर सेट कर दीजिए, ताकि आने बले वीडियो का नोटिपिक्रिशन आपको समय पर मिल सके, धन्याबाद